Hello everyone, online concept में आपका स्वागत है। आज हम क्लास सिक्स का हिस्ट्री NCERT Chapter 8 पढ़ने वाले हैं। चैप्टर का नाम है Vital Villages Thriving Towns. यानी जो बच्चे पिछले वीडियोस देख रहे हैं उनको पता है कि हम एक प्रोग्रेशन में चल रहे हैं और हम लोगों ने शुरू में अर्ली मैन, उसके बाद हड़प्पा सिविलाइजेशन, उसके बाद कुछ किंग और क्वींस पे गए थे, फिर बुद्धिज़्म के बारे में, जैनिज़्म के बारे में पढ़ा था, फिर किंग अशोका के बारे में पढ़ा था और फाइनली अब हम ये देखने वाले हैं कि कोई भी जो विलेज है वो टाउन्स कैसे बनता है। तो चलिए हम चैप्टर का प्रीफेस सबसे पहले देख लेते हैं। तो किसी भी विलेज को अगर शहर शहर बनना है यानी कि टाउन बनना है तो उसके लिए वहाँ पे डेवलपमेंट जरूरी है। तो प्रीफेस में ये दिया हुआ है कि use of iron began in subcontinent almost three thousand years ago. आज से तीन हजार वर्ष पहले आयरन का इस्तेमाल जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट है उसमें होने लगा था। और सबसे ज़्यादा आयरन कलेक्शन जो है वो मेगालिथ बरियल्स में देखने को मिला था। यानी कि मेगालिथ्स के बारे में हम लोगों ने पिछले वीडियोस में देखा था, जिन लोगों ने नहीं देखा है वो जाकर वीडियो को देख ले जल्दी से। तो मेगालिथ का जो बरियल्स है यानी कि कब्र है उसमें से आयरन बहुत ज़्यादा पाया गया। तो इससे ये पता चला कि भाई मेगालिथ कब का है, तो मेगालिथ लगभग तीन हज़ार साल पहले का है। और अगर वो तीन हज़ार साल पहले का है यानी कि मेगालिथ के समय में आयरन का इस्तेमाल होता था अगर मिला है तो। और अराउंड 2500 इयर्स अगो यानी कि 2500 वर्ष पहले आयरन टूल्स बहुत ही ज़्यादा प्रचलन में था, बहुत ही ज़्यादा उसमें उसका अलग अलग वेरिएंट यानी कि आयरन टूल्स का चाकू, भाला ये सब मिलना चालू हुआ है, यानी कि आयरन टूल्स बहुत ज़्यादा यूज़ में था। तो आयरन टूल्स का इस्तेमाल क्या-क्या बनाने में हुआ होगा, तो आयरन टूल्स का इस्तेमाल एक्स बनाने में यानी कि कुल्हाड़ी जिससे फॉरेस्ट काटा जाता होगा, आयरन प्लाउशेयर्स का यूज बनाने में यूज होता होगा, है ना, यानी कि जिससे बैल खेत जोता जाता है उसका। तो इस चैप्टर में बेसिकली हम यही पढ़ने वाले हैं कि वो कौन सा चीज है जिसके डेवलपमेंट से, अब जैसे आप देखें कि आयरन का इस्तेमाल हुआ तो आयरन से भाई खेती करने के लिए बनेगा, जिससे खेती होता है, जिसको प्लॉ बोलते हैं।
कुदाल बनेगा, उसका इस्तेमाल करके खेती होगा और खेती होगा तो प्रोडक्शन बढ़ेगा, प्रोडक्शन बढ़ेगा तो एक गांव में पैसा ज़्यादा आएगा जिससे वो शहर के तरफ बढ़ सकता है। इस चैप्टर में बेसिकली हम यही पढ़ने वाले हैं कि कोई भी विलेज, कोई भी Vital Villages, इंपॉर्टेंट विलेज जो है वो टाउन के तरफ कैसे थ्राइव करता है। थ्राइव का मतलब बढ़ना होता है, वो धीरे धीरे शहरीकरण उसका कैसे होता है। चैप्टर का नोट्स है, आप इसको डायरेक्ट यूज कर सकते हैं अपने एग्जाम्स पर्पस के लिए, और जनरल कंपटीशन वाले तो इसको पढ़ ही सकते हैं। तो सबसे पहले ये देखते हैं कि आयरन टूल्स का भाई सबसे ज़्यादा इस्तेमाल अगर किसी चीज़ में हुआ था तो वो है एग्रीकल्चर पहले के समय में, है ना। तीन हजार साल पहले इसका यूज जो है बहुत ज़्यादा हो गया था और ढाई हजार साल पहले के करीब एक्स का इस्तेमाल होता था फॉरेस्ट क्लियर करने में और खेती बाड़ी में, जिससे क्या होता था, फाइनली प्रोडक्शन बढ़ा था, है ना। तो किंग और क्वींस को क्या चाहिए था, मान लीजिए कि एक किंग है और उसको अपना साम्राज्य बढ़ाना है, अपना शेयर बढ़ाना है, टैक्स बढ़ाना है, तो वो क्या करेगा कि उसके जो लोग हैं वो ज़्यादा समृद्ध होने चाहिए। लोग कैसे समृद्ध होंगे, तो भाई उस समय कोई इंडस्ट्री तो था नहीं, सारे लोग खेती करते थे, तो खेती को कैसे बढ़ावा दिया जाए इसके लिए उस किंग ने सोचा। तो किंग और किंगडम जो है उनको ज़्यादा सपोर्ट चाहिए था विलेजेस से, ठीक है। तो इसलिए न्यू टूल्स का आना बहुत ज़रूरी था, और न्यू टूल्स जब आएगा तो सिस्टम ऑफ ट्रांसप्लांटेशन इंक्रीज होगा, जिससे आपका प्रोडक्शन बढ़ेगा। इरिगेशन जो है वो यूज, उसको एक नया अंजाम दिया गया, इरिगेशन को बढ़ाया गया। क्यों इरिगेशन को बढ़ाएंगे? ताकि प्रोडक्शन बढ़ेगा, प्रोडक्शन बढ़ेगा तो किंग के पास ज़्यादा टैक्स जाएगा। इरिगेशन कैसे बढ़ाया जाए, तो भाई वेल्स बनाइए, कैनाल्स बनाइए यानी कि नहर बनाइए, टैंक्स बनाइए पानी इकट्ठा करने वाला, और आर्टिफिशियल लेक्स का बनाइए। तो ये एक दूसरा तरीका था जिससे आप देखेंगे कि प्रोडक्शन इरिगेशन के थ्रू बढ़ाया गया। अब देखते हैं कि विलेजेस में एक्चुअली रहते कौन थे। तो पहले ये देखते हैं कि विलेजेस में कौन रहते थे और फिर वो शहर में कैसे बदला। तो विलेज में तीन प्रकार के लोग आप देखेंगे कि तीन प्रकार के लोग रहते थे। एक, people lived in villages in southern and northern parts of the subcontinent. Southern और नॉर्दर्न पार्ट्स, मान लीजिए कि ये, ये हमारा इंडिया है, तो इसके नॉर्थ में और इसके साउथ में दोनों साइड में बहुत ही ज़्यादा विलेजेस के लोग रहते थे। लार्ज लैंड ऑनर, तीन प्रकार के लोग। एक लार्ज लैंड ऑनर, मैं इसको दिखाता हूं आपको, ये लार्ज लैंड ऑनर, इनको वेल्लालार बोलते थे, ठीक है, यानी कि एक होते थे वेल्लालार ठीक है। Whereas ordinary ploughmen were known as Uzhavars. और उजावार्स किसको बोलते थे? तो उजावार्स बोलते थे ऑर्डिनरी प्लाउमैन, यानी कि जो आमतौर पे खेती किया करता था। जो लैंडलेस थे, लेबरर्स थे उनको, या फिर जो स्लेव्स थे, इन तीनों को मिलाकर हम लोग क्या बोलते थे? कडाइसियार बोलते थे या आदि आदिमाई बोलते थे, है ना। तो आदिमाई बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है इसे। वेलालार्स कौन होते थे? जो सबसे बड़े जमींदार हुआ करते थे या सबसे बड़े लोग जिनके पास बहुत ज्यादा जमीन खेती बाड़ी होता था। उजयवार किसको बोलते थे? जो दूसरे, जो मतलब खेती करते थे, बेसिकली प्लॉ चलाते थे, हल चलाते थे। और आदि आदियामाई किसको बोलते थे? सॉरी, आदिमाई किसको बोलते थे? जो जिनके पास कोई जमीन नहीं था, जो स्लेव्स हुआ करते थे, उनको आदिमाई बोलते थे। ये तीनों रटना है आपको। Northern part of the country had village headman और ग्राम भोजका। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि ग्राम भोजका कौन होते थे? तो नॉर्थ में ग्राम भोजका, क्वेश्चन में आपको साउथ भी दे सकता है, लेकिन ग्राम भोजका कौन होते थे? तो ग्राम भोजका नॉर्थ में, यानी इंडिया के नॉर्थ में रहने वाले लोग, जो विलेज के हेडमैन, जिसको अभी हम मुखिया बोलते हैं, उसको ग्राम भोजका उस समय कहा जाता था। The men from the same family held the position for generations and posts were hereditary. ग्राम भोजका का जो पोस्ट था वो हेरिडेटरी था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, which of the following is correct about Gram Bhojka? He was the village headman, true. He it was hereditary position, true. ठीक है, और ये जो ग्राम भोज का था, he was the largest land owner and had slaves. Gram Bhoj का जो है वो सबसे ज्यादा इसके पास लैंड ओनर हुआ करता था, ये इसके पास बहुत ज्यादा जमीन होता था और ये स्लेव्स भी रखता था, यानी कि गुलाम अपने अंडर में रखता था खेती बाड़ी करने के लिए, घर में काम करने के लिए। इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है, चार पांच चीज हम लोगों ने पढ़ा है, एक बार फिर से रिपीट करता हूं आपको लिए, आपके लिए। वेलालार्स कौन होते थे? तो वेलालार्स होते थे जो सबसे बड़े लैंड ओनर हुआ करते थे सब कॉन्टिनेंट में। दूसरा, उजियावार कौन होते थे? जो खेती बाड़ी करते थे। और अदिमाई और कदिसियार कौन होते थे? जिनके पास कोई भी जमीन नहीं होता था या जो स्लेव हुआ करते थे, जो गुलाम हुआ करते थे दूसरा का। ये इंपॉर्टेंट चीज देख लिया हम लोगों ने। नॉर्थ का बात करें तो नॉर्थ में एक ग्राम भोज का नाम का पोजीशन होता था। ग्राम भोज का कौन होते थे? तो विलेज का हेडमैन हुआ करता था और इसका जो पोजीशन था वो हेरिडेटरी था, बाप के बाद बेटा बनेगा, बेटा के बाद उसका बेटा बनेगा। ये ग्राम भोज का है। ये लार्जेस्ट लैंड ओनर हुआ करता था पूरे गांव में और इसके पास सबसे ज्यादा स्लेव्स हुआ करते थे। ये स्लेव्स भी रखता था कौन? ग्राम भोज का। और ग्राम भोज का कहाँ होते थे? तो भाई साहब ये नॉर्थ में हुआ करते थे बेसिकली। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट चीज देखते हैं। अब ग्राम भोज का जो है, he hired workers to cultivate the land. वो वर्कर्स को हायर करता था अपने लैंड पे कल्टीवेट करने के लिए और बहुत ही पावरफुल होता था।
राजा जो थे वो ग्राम भोजका से टैक्स कलेक्ट करवाते थे और वो ग्राम भोजका राजा के पास क्या लेके जाता था, तो टैक्स लेके जाता था। ग्राम भोज का जज की तरह भी काम करता था और पुलिसमैन की तरह भी काम करता था, सबको सजा भी देता था और एक प्रकार से समझिए विलेज हेडमैन था, वो सब चीज गांव का देखता था। ग्राम भोजका के अलावा कुछ इंडिपेंडेंट फार्मर्स थे जिनको गृहपति कहा जाता था। फाइनली गृहपति का मतलब ये होता है जो पूरे घर का स्वामी हो, घर का मालिक हो। और गृहपति ग्राम भोजका से कम लैंड ऑनर थे, यानी उनके पास जमीन कम था। The men and women such as the dasas, और जो दास हुआ करते थे, दास टर्म का यूज हुआ है, दासा और कर्मका, उनके पास कोई भी लैंड नहीं होता था। ठीक है, नॉर्थ में जिनके पास कोई जमीन नहीं होता था उसको हम दासा बोलते थे या कर्मकारा बोलते थे। और उनको अपने जिंदगी जीने के लिए रोज कमाना पड़ता था। कैसे कमाएंगे, इंडस्ट्री तो था नहीं, तो दूसरे के फील्ड में काम करेंगे, living working on the field own by others. In most villages there were also some crafts person such as blacksmith, potter, carpenter and villages. गांव में ये लोग भी हुआ करते थे। तो बेसिकली हम लोगों ने जाना कि ये गांव कैसा हुआ था, हुआ करता था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमें पता कैसे चला कि भाई कुछ शहर भी थे उस समय जो गांव से ज़्यादा विकसित थे या वो ज़्यादा विकसित हो रहे थे। तो ये हमें पता चला ज-, जतका टेल से, है ना। ये एक जतका एक किताब है या स्टोरीज है जिसको पुरखों से सुनाया आता गया है और बाद में इसको लिख दिया गया। बेसिकली जतका टेल जो है वो रिलेटेड है बुद्धिज्म से। किससे रिलेटेड है? बुद्धिज्म से रिलेटेड है, ठीक है। ये कंपोज्ड है ऑर्डिनरी पीपल, लोग एक दूसरे को सुनाते थे और इसको बाद में लिखा गया और बुद्धिस्ट मॉन्क जो है इसको बचाकर अभी तक रखे थे। दूसरा, पहला चीज हमें पता चला कि सिटीज कहाँ थे, तो जतका टेल से। सिटीज, सिटीज हुआ करते थे, तो ये कैसे पता चला? जत-, जतका टेल से। दूसरा एविडेंस हमें कैसे पता चला, कुछ सिटीज हैं खुदाई में वो मिले, है ना, तो कुछ टाउन्स, कुछ विलेजेस और फॉरेस्ट के बारे में रेलिंग्स और पिलर्स पे देखने को मिला। जैसे मान लीजिए आप बोध गया जाएंगे तो आपको एक मॉन्यूमेंट मिलता है, ठीक है, एक मॉन्यूमेंट आपको मिलता है कुछ इस प्रकार का, मैं बना के दिखा रहा हूँ, है ना। मान लीजिए कुछ इस प्रकार का आपको एक मॉन्यूमेंट मिलता है, लेकिन इसके गेट पर आप जब देखेंगे तो गेट पर कुछ लिखा हुआ होता था। इससे भी ये पता चलता था कि भाई ये शहर जो है, इस शहर के लोग कैसे थे और इस शहर में कैसे लोग रहा करते थे और ये शहर का कहाँ तक फैला हुआ था। तो दूसरा चीज़ ये हो गया कि स्कल्पचर से पता चला, यानी मॉन्यूमेंट से भी हम लोगों को पता चला कि हाँ ये शहर कैसा हुआ करता था। तीसरा, the cities developed from, uh, from about ढाई हजार ईयर्स अगो एज कैपिटल्स। महाजनपदास के समय में हम लोगों ने पढ़ा था कि महाजनपदास का एक कैपिटल होता था, वो छोटा जनपदा हो सकता था। जैसे अगर जो किंग थे उस समय उनका एक बहुत ही बड़ा साम्राज्य है जिसको महाजनपदा बोलते हैं। और उनका मान लीजिए आपकी मगध नाम का एक जगह है, ये मगध पे आइए, तो मान लीजिए कि मगध जो है वो उनका छोटा सा एक कैपिटल है, जैसे किंग अशोका का था या चंद्रगुप्त मौर्य का था। तो इस कैपिटल में कुछ इंस्क्रिप्शंस हम लोगों को मिले या इस कैपिटल से भी हम लोगों को पता चला कि हाँ सिटीज थे उस समय जो अदर जगह से ज़्यादा डेवलप्ड हुआ करते थे। जैसे कि कोशाला से ज़्यादा डेवलप्ड अगर मगधा है तो हमें ये पता चलता था कि हाँ इस महाजनपदा का एक जनपद है जो ज़्यादा डेवलप था, तो हो सकता है कि ये सिटी हो उस समय का, और बाद में चलते चलते वो अभी कैपिटल के रूप में फ्लरिश किया हो, वहाँ के लोग ज़्यादा समृद्ध हो, है ना। तो इनसे भी पता चला। ये जो सिटीज़ हुआ करती थी उनका जो फोर्टिफिकेशन हुआ हुआ करता था, यानी कि अगर हमारे आर्कियोलॉजिस्ट्स को मिला कि मगध का फोर्टिफिकेशन किया हुआ है, यानी चारों बगल से दीवार खींचा हुआ है, बाकी सब में कोई फोर्टिफिकेशन नहीं है, इसका मतलब ये सब जो हो, हो सकता है गांव होंगे और राजा का ये कैपिटल होगा, यानी कि ये सिटी के रूप में इसको फोर्टिफाई किया गया है, राजा ने इसको चारों तरफ से बंद करवाया, यानी कि ये सिटी होगा। कुछ पॉट्स मिले, राजा मरे या वहां के लोग जो है घरों में एक रिंग बनाया करते थे, यानी कि देखिए यहाँ पे एक बड़ा रिंग, उसके ऊपर एक रिंग, उसके ऊपर एक रिंग, जैसे आज के समय में हम लोग डस्टबिन बनाते हैं ना, उस प्रकार का मिला। बाकी जगहों पर नहीं मिला लेकिन यहाँ मिला, तो ये भी पता चला कि ये ज़्यादा डेवलप्ड था। वो रिंग का इस्तेमाल क्या किस रूप में हुआ होता होगा, तो हो सकता है कि वेल के रूप में यूज़ करते हो या डस्टबिन के रूप में या टॉयलेट के रूप में इस्तेमाल करते हो, ठीक है। तो ये सारा चीज़ है। There was hardly any remains of places, कोई रिमेन्स ऐसा नहीं मिला जहां पे आप देखेंगे कि कोई सार्वजनिक प्लेस हो, मार्केट हो, होम्स हो लोगों का, ये चीज़ नहीं मिला। They are yet to be discovered by the archaeologist, और आर्कियोलॉजिस्ट इसका पता लगा रहे हैं। लेकिन जो सेलर्स और ट्रैवलर्स आए हमारे देश में, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में आए, उनके उनके द्वारा डिस्क्राइब किया हुआ किसी बुक में या लिखा हुआ भी ये मिलता है कि हाँ इंडिया में कुछ विलेजेस हुआ करते थे और जो ज़्यादा डेवलप थे उनको वो उन्होंने सिटी कहा। तो इससे हमें ये पता चला कि हाँ सिटीज़ भी हुआ करती थी। कॉइन्स से भी पता चला, आर्कियोलॉजिस्ट्स को बहुत हजारों के संख्या में कॉइन्स मिलता है जो कि वेल डेवलप्ड था इस समय में। इसमें से जो सबसे नया कॉइन है वो 500 साल पुराना, जिसपे पंच मार्क लगा हुआ, जनरली रेक्टेंगुलर शेप का हुआ होता था, स्क्वायर शेप का होता था, कोई कोई राउंड भी होता था।
मेटल का होता था, made out of flattened metal globules, मतलब कि इस प्रकार से मेटल को चपटा करके बनाया जाता था, ठीक है। और उस पर कुछ सिंबल इंस्क्राइब किया हुआ होता था using dies and punches, punch का इस्तेमाल करके उस पर कुछ सिंबल बनाया जाता था। अधिकतर जो था वो सर्कुलर थे, सब कॉन्टिनेंट में जो मिला वो सर्कुलर थे, कुछ रेक्टेंगुलर और स्क्वायर शेप के भी मिले थे, ठीक है। कुछ सिटीज़ के बारे में ऐसा पता चला कि हाँ ये सिटीज़ तो थी लेकिन ये ज़्यादा डेवलप्ड थी और ये इनका फंक्शन एक रूप में नहीं अनेकों रूप में होता था, ठीक है। जैसे आप देखेंगे तो मथुरा का डिस्क्रिप्शन आपके बुक में दिया हुआ है कि मथुरा एक इम्पॉर्टेंट सेटलमेंट था उस समय ढाई हजार साल पहले, जो एक कॉन्फ्लुएंस पे बसा हुआ है। यानी कि मैं ये कहना चाह रहा हूँ which is important located at the cross road of two major routes of travel and trade. दो जगह के मिलने के स्थान पर यह सिटी है। From the north west to east and from north to south fortification around the city and several shrines. आप मान लीजिए कि ये शहर है और दो जगह दो रास्ता आ रहा है यहाँ से, और इस कॉन्फ्लुएंस पे यहाँ पे मथुरा है और यहाँ पे चारों बगल इसका श्राइन बना हुआ है। Farmers and herders from adjoining areas provided food for the people in the city. और जो फार्मर्स थे वो क्या करते थे, खाना बेचते थे शहरों में जाकर। मथुरा एक ऐसा सेंटर था जहां पे फाइन स्कल्पचर्स आपको देखने को मिलेगा आज से 2000 साल पहले, ठीक है। और मथुरा आज से 2000 साल पहले कैपिटल बनता है किसका, कुषाणास का। मथुरा आपको पता होगा जिसमें कृष्ण भगवान का पूजा होता है। मथुरा रिलीजियस प्लेस था, सेंटर था, यानी कि भगवान कृष्ण का पूजा होता था, जहां पे उन मतलब बाद में चल के बुद्धिस्ट मॉनेस्ट्रीज, जैन श्राइन्स और important centre for worship of Lord Krishna बन गया। यानी बेसिकली एक सिटी जिसका बहुत सारा काम हुआ करता था। मथुरा के बारे में यहाँ पे दिया हुआ है कि ढाई हजार साल पहले मथुरा जो है वो दूसरे जगहों से, दूसरे महाजनपद से या दूसरे सिटी से ज्यादा डेवलप्ड हुआ करता था। The inscriptions on surfaces such as stone slabs and statues found in Mathura are short inscriptions recording gifts. Mathura में कुछ ऐसा इंस्क्रिप्शंस मिला, चाहे वो शॉर्ट इंस्क्रिप्शंस ही क्यों ना हो या स्टोन स्लैब्स ही क्यों ना हो, जिससे या रिकॉर्डेड गिफ्ट गिफ्ट लोग जो देते थे राजा को वो क्यों ना हो, तो इससे भी पता चला कि हाँ जो लाइफ जो है सिटीज़ में वो कैसा हुआ करता था, राजा कैसे थे, क्वींस कैसे थे, ऑफिसर्स थे, मर्चेंट्स थे, क्राफ्टमैन थे, जो कि सिटी में रहा करते थे। यानी एक सिटी जहाँ पे राजा भी रहेंगे, रानी भी रहेंगी, ऑफिसर्स रहेंगे, मर्चेंट रहेगा, यानी कि अगर मर्चेंट रहेगा तो मर्चेंट अपना काम करेगा, क्राफ्टमैन क्राफ्ट क्राफ्टिंग करेगा, है ना। सिटी में इतने सारे लोग रहते थे, यानी एक सिटी का बहुत सारा काम हुआ करता था।
अब आते हैं कि उस समय क्राफ्ट्स और क्राफ्ट पर्सन्स कैसे हुआ करते थे। आर्कियोलॉजिस्ट आर्कियोलॉजिस्ट लोगों ने एक एविडेंस पाया कि बहुत ही फाइन पोएट्री जिसको नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर बोलते थे NBPW, generally found in the northern part of India. Question बनता है कि नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर कहाँ पाया जाता था? तो नॉर्थ में, इंडिया के नॉर्थ में पाया जाता था। आप देखेंगे कि northern part of the subcontinent known from text manufacture, ये इसका जिक्र कहाँ है? तो टेक्स्ट मैन्युफैक्चर्स में है, है ना। तो क्राफ्टमैन और बहुत सारे लोग जब मिल करके एक एसोसिएशन बनाते हैं तो कुछ कपड़ों के कारोबार करने वाले भी लोग मिलते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ आप देख लीजिए, वाराणसी में जैसे एग्जाम्पल के तौर पे ले लीजिए। जब ये मर्चेंट्स और क्राफ्टमैन जो है एक एसोसिएशन बना लेते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं श्रेणीज। Important question, what was shrenis? और shrenis is a association of craft persons और मर्चेंट्स, ठीक है। तीसरा चीज यह है कि shrenis of merchants organise the trade also served as banks. तो ये जो एसोसिएशन थे ये बैंक के रूप में भी ये लोग काम करते थे, लोगों को पैसा प्रोवाइड करना, डिपॉजिट करना, लेन देन करना, है ना। औरतें और मर्द जो अमीर लोग होते थे वो और औरतें जो है यहाँ पे पैसा जमा करवाते थे। And part of interest was return और यूज टू सपोर्ट रिलीजियस, और जो इंटरेस्ट के रूप में मिलता था उसका इस्तेमाल या तो उनको दे दिया जाता था या फिर उसका इस्तेमाल किसके रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस को सपोर्ट करने में या मोनेस्ट्रीज को बनाने में इस्तेमाल किया जाता था, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज हम लोगों ने पढ़ा कि श्रेणीज क्या होते थे, श्रेणीज क्या होते थे और श्रेणीज का डिफरेंट फंक्शंस हम लोगों ने पढ़ा। श्रेणीज एक एसोसिएशन था पहला, दूसरा ये बैंक के रूप में भी काम करता था, है ना, और तीसरा ये जो इंटरेस्ट बचता था उसका रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस में भी इस्तेमाल होता था। एक इंपॉर्टेंट प्लेस के बारे में चैप्टर में दिया हुआ है जिसका नाम है अरिकामेडु। इसके बारे में पढ़ लेते हैं कि इसका क्या इंपॉर्टेंस है। तो अरिकामेडु जो है प्रेजेंट डे पुदुचेरी में है, एक कोस्टल सेटलमेंट है जहां पे ऑब्वियसली कोस्टल सेटलमेंट होगा तो वहां पे शिप्स का आना जाना होगा। तो यहाँ पे शिप्स जो थी वो अनलोड होती थी, यानी कि एक प्रकार का ये पोर्ट था, ठीक है, जो ब्रिक स्ट्रक्चर का बना हुआ पाया गया। वेयर हाउस भी मिला यहाँ पे सामान रखने का जगह। पॉटरी फ्रॉम मेडि, यहाँ ध्यान दीजिएगा, pottery from Mediterranean region such as amphorae, tall double handed jar that contained liquid such as wine oil. आपने देखा होगा कि कुछ इस प्रकार का एक होता है जग, है ना, वो मिला यहाँ पे।
तो ये जग फेमस है रोम में, कहाँ? मेडिटेरेनियन इलाका में, ठीक है। तो ये यहाँ मिला। अब देखिए यहाँ पे मैं आपको मैप में दिखाता हूँ कि अरिकामेडु कहाँ पे है। ये कोस्टल प्लेन यहाँ पे अरिकामेडु है आपका, ठीक है। तो ये जग अगर यहाँ मिला और ये जग जो है ये वेरिएंट है या वैरायटी है रोम का, तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ से रोम का कुछ कनेक्शन है या व्यापार होता होगा, ठीक है। ये इसको हम लोग इस जग को या इस टाइप के पॉटरी को अरेस्टाइन वेयर बोलते थे, ठीक है। और ये अरेस्टाइन वेयर नाम किसके नाम पे रखा गया है? तो इटली के नाम पे रखा गया एक सिटी है। Made by pressing wet clay into stamped mould, another kind of pottery made locally through Roman designs were used Roman lamps, glassware and gems found at the site. Rome का अधिकतर सामान जैसे रोम का लैम्प, ग्लासवेयर, जेम्स, जेम्स यानी कि जो पत्थर होता है चमकने वाला, वो सब इस साइट पे मिला। कहाँ? अरिकामेडु में। इसका मतलब यह है कि यहाँ का कनेक्शन रोम से था, वहाँ पे व्यापार होता था। Some tanks found were probably dyeing vats used to dye cloth, plenty of evidences for making a beads from semi precious stones. और कुछ ऐसा डाई भी मिला। डाई क्या होता है? जिससे कपड़ा आयरन किया जाता है, वो सब मिला। और कुछ बीड्स मिला, यानी कि मोती टाइप का कुछ ऐसा जो सेमी प्रीशियस स्टोन्स मिला और ग्लासेस मिला। कनेक्शन दिखाता है कि हाँ, यहाँ से अरिकामेडु जो कि पुडुचेरी में है, यहाँ से कनेक्शन था रोम का उस समय में, और यहाँ से ट्रेड हुआ करता होगा, ठीक है। अब देखते हैं कि फाइनली थोड़ा सा बताया गया है चैप्टर में रोम के बारे में कि क्या अगर हमारे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में इतना कुछ हो रहा था, इतना ज़्यादा लोग डेवलप्ड थे, तो क्या कहीं और भी इतना डेवलपमेंट था, यानी कि एल्सवेयर के बारे में दिया हुआ है कि किसी और जगह पे भी इतना डेवलपमेंट था। तो जी हाँ था। कहाँ पे वो? वो जगह है रोम। रोम को one of the oldest cities कहा जाता है और ये यूरोप में पाया जाता है। इसी टाइम जब इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, जब गंगा वैली कैपिटल में एक लार्जेस्ट एम्पायर एस्टेब्लिश्ड होता है, उसी समय में Europe, North America, West Asia में कुछ सभ्यताएँ भी फ्लरिश कर रही थी। उसमें से एक था एक जगह जिसका नाम था रोम। अगस्तस नाम का एक राजा था जो बहुत ही इंपॉर्टेंट एम्परर था, साम्राज्य उसका था। 2000 साल पहले उसने रोम सिटी का क्या किया, खोज किया और उसने इस सिटी को चमकाया, उसने इस सिटी को मार्बल हे नाम से प्रसिद्ध किया। And later rulers build temples and places, और बाद में जो रूलर्स आए उन्होंने यहाँ पे मंदिर बनवाए और प्लेसेस बनवाए और बड़े बड़े एम्फीथिएटर्स बनवाए, ओपन अरेनाज बनाए, surrounded by tiers of seats बनाए, यानी कि एक प्रकार से उन लोगों ने डेवलपमेंट किया। तो आप लोग देख रहे होंगे कि हम लोग सिटीज कैसे डेवलप हुआ ये पढ़ रहे हैं, और बेसिकली ये सारा चीज वही लिखा हुआ है। Where citizens could watch all kind of shows and public baths. तो इस प्रकार से रोम में लोगों के लिए सीट्स बनवाए जा रहे हैं, बिल्डिंग्स बनवाए जा रहे हैं, टेम्पल्स बनवाए जा रहे हैं, ताकि लोग वहां पे बैठ कर डिफरेंट काइंड ऑफ शो देख सकें। पब्लिक बाथ्स बनाए गए जिसमें अलग अलग टाइमिंग दिया गया मेन का और अलग टाइमिंग दिया है वुमेन का, जहां लोग एक दूसरे से मिल सके और आसान आराम से बैठकर अपना बात शेयर कर सके। ह्यूज एक्वाडक्ट्स, एक्वाडक्ट्स का मतलब पानी का चैनल होता है, तो चैनल ऑफ सप्लाई वाटर बनाया गया, were built to bring water to the city, और वहां से पानी शहर में लाया गया। For the baths, fountains and toilets, इन सारे नहाने के लिए, फाउंटेन यानी कि झरना बनाने के लिए और टॉयलेट्स के लिए ये सारा आ, पानी का इंतजाम इस शहर के लिए किया गया। बेसिकली इसमें हम लोगों ने क्या पढ़ा कि इंडियन सब कॉन्टिनेंट के अलावा अरिकामेडु एक जगह है जहां जिसका कनेक्शन रोम से था, और इंडियन सब कॉन्टिनेंट के अलावा रोम भी एक ऐसा जगह था जहां इसी टाइप का डेवलपमेंट देखा गया। अगर इंडिया में मथुरा का डेवलपमेंट देखा गया तो रोम जो है यूरोप का एक शहर है जिसको आ, किसने अगस्टस ने बनाया था, उसने भी कुछ इसी हिसाब पे एक सिटी का निर्माण किया था। और उसमें क्या-क्या खासियत थी, तो उसने पानी सप्लाई किया, सोज बनाए, लोगों को बैठने का जगह बनाया, सिटिंग अरेंजमेंट किया, ये सारा चीज डेवलपमेंट हुआ था। तो ये चैप्टर फिनिश हुआ है ना। चैप्टर एट हम लोगों ने पढ़ लिया, जिसमें हम लोगों ने ये पढ़ा कि बेसिकली विलेज में एग्रीकल्चर कैसे फ्लरिश करता है, किस चीज़ के इन्वेंशन से फ्लरिश करता है, तो आयरन के इन्वेंशन से। कब हुआ आयरन का इन्वेंशन? तीन हज़ार साल पहले। इसका इस्तेमाल किस चीज़ में होता था और किस प्रकार से एक शहर, एक सॉरी विलेज को एक शहर में यानी कि एक सिटी में डेवलप किया गया था उस समय, और किसको उस समय सिटी और क्या-क्या एविडेंस उस समय में बेसिकली मिला था। आशा करता हूँ कि चैप्टर आपको समझ में आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। जो बच्चे चैनल पे न्यू हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारा नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे। Thank you very much.